कि मुझे उपहार में मार्बल के लड्डू गोपाल जी मिले हैं, क्या उन्हें घर के मंदिर में स्थापित कर सेवा करनी चाहिए? यदि हाँ तो कैसे? मुझे विशेष जानकारी नहीं है। आप कर सकते हैं, लेकिन गृहस्थ के घर में बारह उंगल से बड़ा विग्रह नहीं होना चाहिए। ये आप ध्यान रखें, क्योंकि आपने इसमें लंबाई लिखी नहीं है। और जब आप बारह उंगल नापेंगे तो योग पीठ को नहीं नापना, नीचे जो कमल बना होता है उसको नहीं नापना, या पीठ बनी होती है चरण पीठ उसको नहीं नापना, चरण से लेकर के मस्तिष्क तक जहाँ तिलक लगाते हैं वहाँ तक नापना, ललाट तक नापना है। बारह उंगल ये होते हैं बारह, दस उंगल और दो ऊपर। इससे बड़े श्री विग्रह मतलब मूर्ति गृहस्थ के घर के अंदर नहीं होनी चाहिए। उसके लिए अलग से मंदिर बनाओ, फिर उसके लिए विशेष सावधान पूजा में उसकी फिर स्थापना की जाती है वैदिक मंत्रों से, पुराणिक मंत्रों से, तांत्रिक मंत्रों से, और उसको फिर अचल स्थापित किया जाता है। लेकिन ये नियम Vrindavan में लागू नहीं होता। Vrindavan में अधिकतर जितने भी ठाकुर जी हैं कोई भी अचल स्थापित यहाँ होते नहीं। कहते हैं मैं मंदिर में एक जगह नहीं रहूँगा, चाहे वो बिहारी जी हैं, चाहे राधा वल्लभ, चाहे राधा रमन लाल, चाहे बरसाने में श्री जी हैं। ये हमारे ब्रज के ठाकुर बड़े नटखट हैं, ये कहते हैं मंदिर में नहीं, जब मर्जी बाहर आ जाए, जब मर्जी किसी के घर चले जाएं। ये चलने फिरने वाले ठाकुर एक जगह टिक के रहते ही नहीं। सब जगह जाओ आप, पूरे भारत में कहीं भी, पूरी दुनिया में जहाँ भी राधा कृष्ण के मंदिर हैं, बड़े विग्रह हैं, तो सीमेंट में एकदम पूरे जड़ दिए गए, हिलते जुलते, उनको कहते हैं अचल स्थापना। सभी जगह अचल प्रस्थापना होती है। नियम है, लेकिन ये नियम ब्रज में नहीं है, ये प्रेम की भूमि है। यहाँ ठाकुर जी कहते हैं यहाँ मैं एक जगह स्थिर नहीं रहूँगा, मैं घूमने फिरने वाला हूँ यहाँ। एक बार गिरिराज जी, क्योंकि गिरिराज जी तो अचल स्थापित है ना, तो प्रेम माधुरी बाई परिक्रमा करी थी गिरिराज जी की। होली के दिन थे। परिक्रमा करते करते जब जतीपुरा पहुंची तो वहां पर होली के पद गाए जा रहे थे ब्रजभाषा में। प्रेम माधुरी बाई समझ लेती थी थोड़ी थोड़ी ब्रजभाषा। तो प्रेम माधुरी के साथ जो भक्त लोग थे उन्होंने पूछा कि बाई ये क्या गा रहे थे, हम तो कुछ समझ नहीं पाए। उन्होंने कहा ये होली के पद गा रहे थे और उसमें गिरिराज जी को निमंत्रण दे रहे थे कि कल होली है, हे गिरिराज हमारे यहाँ होली खेलने आना, हमारे घर होली खेलने आना है। ये निमंत्रण दे रहे थे गिरिराज जी को।
तो भगत जी ने पूछ लिया प्रेम माधुरी बाई से, बाई जी गिरिराज जी तो अचल स्थापित है, किसी घर कैसे चले जाएंगे? तो बाई जी ने उत्तर दिया, हाँ ये तो अचल स्थापित है, तो जा नहीं सकते, बाकी भक्तों का भाव है, निमंत्रण देते हैं कि हमारे घर आना, ये तो अचल स्थापित है, कैसे जाएंगे घर में किसी के। ये कह दिया बाई ने। ठाकुर जी से सहन नहीं हुआ। जब परिक्रमा करते हुए गिरिराज जी की आगे बढ़े तो आगे से ठाकुर जी आ रहे, पूरे बने ठने मुकुट सब, वो केवल प्रेम माधुरी बाई को दिखाई दे रहे और किसी को नहीं दिखाई दे रहे सामने से। और उस समय प्रेम माधुरी बाई ने सोचा ये रास बिहारी ठाकुर हैं, मतलब बालक है, कोई बालक कृष्ण बना हुआ है, उसको रास बिहारी कहते हैं। तो उनके सामने से जब ये उधर जा रही थी, सामने ठाकुर जी आ रहे थे, थे सचमुच के ठाकुर जी। उन्होंने मान लिया ये कोई बालक है, क्योंकि यहाँ पर बालक कई बार राधा कृष्ण बन जाते, कई बार तो राधा कृष्ण बन के भिक्षा भीख भी मांगते हैं बच्चे, बहुत गलत है, बहुत बड़ा अपराध है। तो उन्होंने सोचा कहीं रास लीला हो रही हो गई, हो रही होगी, तो ये बालक कृष्ण का रोल करता होगा, तो वहां जा रहा होगा। तो जब पास से निकला तो अपने साथियों को कहने लगी कि देखो ये बालक कितना सुंदर है जो कृष्ण बना हुआ है। कहते कहाँ? अरे जो अभी गए, देखा तो पीछे मुड़ के गायब थे, वो किसी को दिख ही नहीं रहे थे। अब तो प्रेम माधुरी बाई को भी दिखाना बंद। अब प्रेम माधुरी बाई को समझते देर नहीं लगी कि तो सचमुच में गिरिराज जी थे, क्योंकि गिरिराज जी स्वयं श्री कृष्ण है, तो सचमुच में गिरिराज जी थे। और ठाकुर जी थोड़ा आंखें तरेर रहे थे गुस्से से मैं आकर के कि तुमने मुझको कैसे कह दिया कि मैं किसी का घर नहीं जाता, मैं अचल स्थापित हूं गिरिराज जी, ये तुमने कैसे कह दिया? मैं अचल नहीं हूं, जो मुझको बुलाएगा उसके पास चल के जाता हूं, एक जगह स्थिर नहीं हूं, मैं चलने वाला हूं। और उसके बाद जब दान घाटी पहुंची तो जो वस्त्र ठाकुर जी ने धारण किए थे, जैसा मुकुट जैसा श्रृंगार ठाकुर जी ने धारण किया था, तो दान घाटी पे वैसे ही गिरिराज जी को श्रृंगार हो रहा था। अब और पक्का हो गया ये खेल क्या है। उसके बाद फिर वो बरसाने गई, उसके बाद फिर नंदगांव गई, फिर महीने बाद होली का उत्सव मनाकर वापस गई शुक भवन में जहां रहती थी। फिर गौरांग दास बाबा के पास गई। गौरांग दास बाबा ने कहा कि भाई महीने बाद आई हो, उत्सव मना करके कैसा रहा उत्सव नंदगांव बरसाने का?
गिरिराज जी कैसा रहा आपका? दो चार दिन गिरिराज जी में वास किया आपने, तो कैसी यात्रा रही आपकी? उन्होंने बता दिया। जब सब बात अपनी तरफ से बता दी, फिर गौरांग दास बाबा कहने लगे कि लाली, गिरिराज जी वाली बात नहीं बताई। वो हैरान कि हाँ बताई तो नहीं, लेकिन बाबा को कैसे लगा पता? गिरिराज जी में जो चमत्कार हुआ वो तुमने नहीं बताया। वो हैरान कि बाबा को कैसे पता लगा। और उसने तुरंत कहा, बाबा आपको कैसे पता लगा? उसने कहा, लाली, ठाकुर जी ने आके मेरे पास शिकायत की है कि प्रेम माधुरी बाई को समझा लो, मुझको कह रही थी तो अचल है, कहीं जाते आते नहीं है, इसलिए मैंने उनको रास्ते में चलते हुए दिखाया कि देखो मैं चलता हूं। तो गिरिराज जी अचल नहीं है, सचल है, वो चलते हैं। तो ब्रज से बाहर ठाकुर जी की स्थापना अचल होती है और Vrindavan में जितने मंदिर ठाकुर जी की स्थापना सचल है। यहां एक जगह टिक के नहीं रहते, भागते रहते हैं। बिहारी जी साल में आधी बार अंदर होते हैं, आधी बार तो बाहर बरामदे में होते हैं। राधा वल्लभ लाल जी भी बाहर आ जाते हैं, चलते फिरते रहते हैं। राधा रमन लाल भी कभी बाहर जगमोहन में, कभी भीतर। बरसाने में राधा रानी बाहर आ जाती हैं, साल में तीन बार नीचे आ जाती हैं छतरी में। तो यहाँ के ठाकुर जी अचल नहीं। तो देखा हमने ब्रज से बाहर जहां भी राधा कृष्ण की स्थापना है सब अचल, सीताराम सब अचल, लेकिन यहां पर ब्रज में सचल ठाकुर जी, अचल नहीं। तो बात चली थी सचल अचल की, तो बारह उंगल से बड़े ठाकुर जी गृहस्थ के यहां नहीं होने चाहिए, छोटे होने चाहिए। फिर उसके लिए विशेष रूल नहीं होते। यदि अचल स्थापित है मंदिर में उसके लिए रूल है, इसलिए सूतक लग जाए तो मंदिर में नहीं जाते, जहां अचल स्थापित है वहां नहीं जाते। और घर के जो ठाकुर जी हैं वो तो हमारे घर के एक परिवार के सदस्य हैं, उनको भोग लगा सकते हैं। अब कैसे आपने पूछा कैसे पूजा करें, ये तो आपके भाव के ऊपर है कैसे पूजा करनी चाहिए। वैसे कई विधियां हैं इसकी।
षोडशोपचार पूजन होता है, वो अलग विधि है, लेकिन आपको ये सब करने की आवश्यकता नहीं। सुबह ठाकुर जी को स्नान कराओ, वस्त्र दान कराओ और सजाओ। इनको अलंकारों से बड़ा प्रेम है ठाकुर जी को। गिरिराज जी कहते हैं मुझको भले कुछ ना पहनाओ, बस मुझको नहलाओ दूध में। गिरिराज जी नहाना ज़्यादा पसंद करते हैं, और जो विग्रह के रूप में ठाकुर जी ये सजना ज़्यादा पसंद करते हैं। गिरिराज जी कहते हैं नहलाओ और छप्पन भोग लगाओ, बस नहाना खाना नहाना खाना और कुछ नहीं, सजाने की जरूरत भी नहीं। लेकिन विग्रह रूप में कहते हैं चाहे मत नहलाओ लेकिन सजाओ पूरा। उनको श्रृंगार पसंद है। शंकर जी को भी स्नान करना ज़्यादा पसंद है। श्रृंगार ना कराओ, भले भोग ना लगाओ, बस नवाओ, जो भी आए लोटा लाओ, हर हर महादेव। सुबह हो चाहे दोपहर हो रात हो, शंकर जी कहते जब तुम जगो तभी सवेरा है, बस आओ, चाहे रात के दो बज जाए, आओ लोटा लाओ, हर हर महादेव। कपड़े भी नहीं पहनते ना सजते हैं, बस नंग धड़ंग बैठे नहलाओ। और बगल में पार्वती जी हाथ जोड़े, मुझको बख्शना, जो चढ़ाना इधर ही चढ़ाओ, हाथ जोड़े, मैं तो बनारसी साड़ी पहन के बैठी हूँ, इधर ना जल डाल देना। तो कहते पार्वती जी हाथ जोड़े बैठी, मुझको क्षमा करना, इधर ही चढ़ाओ जो चढ़ाना हो। तो ठाकुर जी को सजना बड़ा पसंद है। तो कैसे करना आपने पूछा, तो पहले ठाकुर जी को जगाओ, फिर स्नान कराओ, फिर सजाओ, सुंदर वस्त्र सुंदर अलंकारों से विभूषित करो। फिर उसके बाद दीपदान, पहले अगरबत्ती धूपबत्ती धूप दिखाओ, उसके बाद जोत जगाओ। जब जोत जगाई ठाकुर जी के सामने रख, किसको बोलते हैं दीपदान। फिर हाथ धो लेना, क्योंकि जोत को स्पर्श करके जब आगे दीपदान करते हैं उसके बाद हाथ धोने चाहिए। फिर अगली पूजा करें। पहले धूप दिखाओ और फिर दीपदान आगे रख दो, बस दीपदान। लेकिन मैं देखता हूं दीपदान नहीं करते, उसी से आरती कर देते। दीपदान जो किया, दीपक जगाया, उसी आरती नहीं करते। भगवान को पत्र पुष्प चढ़ाओ, तुलसी दल चढ़ाओ, पत्र पुष्प चढ़ाओ, भोग लगाओ, फिर भोग उसारो, पान बीड़े का भोग लगाओ, पुष्पांजलि अर्पण करो, ठाकुर जी की परिक्रमा करो, दंडवत प्रणाम करो। महिला है तो पंचांग प्रणाम करे।
और फिर जो भी घर में बने बिना प्याज लहसुन वाला पवित्र आहार भोग भोग लगाओ। जितनी बार आप खाते हैं उतनी बार भोग लगाओ। रात्रि को दूध का भोग लगाओ। फिर रात्रि को ठाकुर जी को सुला दो, अगले दिन फिर जगाओ। दोपहर के समय भी पर्दा बंद कर दो। इतनी पूजा नहीं होती, अधूरी कर लो, इससे कम कर लो, जितनी जिससे बने करे।